अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो welcome है आपको एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। एक तरफ जहां Imam Ul Haq को ख़राब कारकर्दगी के बायस कौमी ट्रोल का सामना है, तो दूसरी जानिब सिलेक्शन कमेटी की जानिब से इनके लिए बुरी खबर का इम्कान है। निजी टीवी साइट के रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी Imam Ul Haq को वर्ल्ड कप के लिए मुंतखब किए जाने वाली टीम से ड्रॉप किए जाने का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक Imam Ul Haq की नाकस कारकर्दगी के बुनियाद पर टीम सिलेक्शन कमेटी ने उन्हें आलमी कप खेलने के लिए मुंतखब होने वाले खिलाड़ियों में शामिल न करने का फैसला किया है। याद रहे कि Imam Ul Haq ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली जाने वाली पांच मैचेस की सीरीज में से तीन मैच खेले, जिनमें वो कोई खातर ख्वाह कारकर्दगी नहीं दिखा सके। तीनों मैच में इन्होंने मजमूई तौर पर तिरसठ रन बनाए, जिसकी वजह से अब उन्हें वर्ल्ड कप खेलने के लिए मुंतखब किए जाने वाली टीम में शामिल नहीं किया जा रहा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली जाने वाली सीरीज के दौरान ही पाकिस्तान खिलाड़ियों का फिटनेस टेस्ट भी हुआ और Imam Ul Haq इस टेस्ट में भी क्लियर न हो सके और इन्हें अनफिट करार दिया गया था। Imam Ul Haq Pakistan cricket team के नौजवान खिलाड़ी है और गुज़िश्ता महीनों से वो अच्छा खेलते आ रहे हैं। अलबत्ता पिछले कुछ अरसे से इनकी कारकर्दगी मायूस कर रही है और इसीलिए अब उन्हें बड़े इवेंट में शामिल न करने के हवाले से फैसले किए जाने के इत्तलात मौसूल हुए हैं। अभी टीम मैनेजमेंट ने इस हवाले से अभी कोई ऑफिशियल ऐलान नहीं किया, लेकिन जल्दी इनकी जानिब से ऐलान की तवक्को की जा रही है। तो दोस्तों आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।